नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आपका? बहुत बहुत स्वागत है आज की Post Market Analysis में। कैसा रहा बाजार, कल क्या हो सकता है, कौन से लेवल पे हमें काम करना चाहिए, कहां पे हमको स्टॉप लॉस लगाने चाहिए, क्या टारगेट बुक करनी चाहिए, चलिए देखने की कोशिश करते हैं। बढ़ते हैं, देखते हैं क्या रहा। nifty nifty को अगर देखने की कोशिश करें, nifty गिरी है हमारी आज सवा परसेंट के आसपास में, sensex भी लुढ़क गया है 1.29% के आसपास में, nifty बैंक गिरा 0.8% के आसपास में, मेटल में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, रियलिटी में सबसे ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, 1.74% गिरा है। nifty IT index की देखने की कोशिश करें, ये भी 2% के आसपास माइनस हुआ। इंफ्रा को देखिए 1.29%, एफएमसीजी को 0.3%, फार्मा में थोड़ा सा कम गिरा। तो ओवरऑल बिकवाली देखने को मिली, पूरे बाजार में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कुछ लेवल्स दिए थे जो मैंने आपको कहे थे कि कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं, nifty के इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो सकते हैं। nifty का जो इंपॉर्टेंट लेवल था वो था 17,724, उसके ऊपर में 17,802। इसके ऊपर निकलता है बाजार, ठीक है, नहीं तो मैंने आपको कहा था अब 689 is very very important. इसके नीचे nifty निकलती है तो हमारा लेवल आता है 17,556, 17,424। ये बिल्कुल लेवल एनालिसिस, क्योंकि बाजार को डेली देखते हैं तो बाजार में आंखों में, दिमाग में ये सब चीजें छपी हुई हैं। अब nifty कैसे चली है, चलिए देखने की कोशिश कर लेते हैं। यहाँ पे nifty को अगर हम स्टडी करने की कोशिश करें तो nifty आज हमारी कैसे चली है, चलिए इसका चार्ट खोलते हैं nifty का, और nifty के क्या लेवल्स रहे हैं, कहां से बाजार एग्जैक्टली गिरा है वो देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। क्या हाई रहे और क्या लो रहे। बाजार की आज की अगर हाई लो की बात की जाए तो अगर आज का हाई बाजार का है 17,774, 802 के ऊपर नहीं गया, लो रहा 17,502, तो मतलब 17,556 को भी ब्रेक कर दिया। कल का स्टॉप लॉस था 17,689, जिसके नीचे में सेलिंग थी, फ्री फॉल था, प्रॉफिट बुकिंग थी, आप कुछ भी कह सकते हैं, करेक्शन थी। वही देखने मिला है। पूरी बढ़िया वाली प्रॉफिट बुकिंग वाली कैंडल है, बढ़िया solid red candle, first red candle after the budget. तो क्या है, प्रॉफिट बुकिंग चालू हो गई है। तो गाइस now 17,556 will be the resistance. अगर इसके ऊपर चलेगा बाजार तो हम तेजी में बैठेंगे, इसके नीचे जब तक रहेगा हम सपोर्ट तलाशने की कोशिश करेंगे 17,424 के आसपास। ये समझ लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बाजार की चाल को अगर समझने की कोशिश करें तो आज बाजार ने अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आए, पूरे दिन सेलिंग ही रही है, पूरे दिन बाजार में कुछ खास तो देखने को नहीं मिला। जहां बाजार खुला वहीं से बाजार गिरता चला गया, यहां से बाजार गिरता चला गया और एक लोअर लो और लोअर हाई का पैटर्न बनाते हुए बाजार गया। आपको पता होना चाहिए गाइस कि बाजार जब लोअर हाई लोअर लो बनाता है तो उसको हम डाउन ट्रेंड कहते हैं। तो इंट्राडे में हमें वो डाउन ट्रेंड ही देखने को मिला। ये जो गैप था ये फिल हो गया, अब ये जो गैप है ये फिल होता दिखाई देता है। यहाँ पे आके हमारा आता है 17,400 के लेवल।
तो 17,400 के आसपास में बाजार सपोर्ट होता दिखाई देगा। ये गैप फिल होने चाहिए। बाजार कभी भी अपने गैप को छोड़ के नहीं जाता, ये समझ लीजिए, चाहे अप साइड की मूवमेंट हो चाहे वो डाउन साइड की मूवमेंट हो। बाजार में इंटरडे में काफी सारे गैप दिखाई दे रहे हैं। ये गैप हमें यहाँ फिल होता दिखाई दे रहा है, ये अच्छे खासा सपोर्ट का काम करेगा। 17,424 का ही एग्जैक्ट लेवल है। उसके बाद में जो बाजार ये मूवमेंट हमारी निकल चुकी है, तो यहाँ पे 17,424 के आसपास बाजार को एक पड़ाव पार करना ही चाहिए, इसको होल्ड करना ही चाहिए। अगर ये पड़ाव पार नहीं होता है तो फिर 17,000 ये गैप, ये 17,100 से लेके 17,300, 17,100 से 17,300 का जो गैप है, ये गैप फिल होंगे। बाजार अपने जो भी गैप्स होंगे उनको फिल करेगा, बेस को स्ट्रॉन्ग बनाएगा। ये बिल्कुल वैसा ही है जब एक जार के अंदर में हम कुछ पल्सेस डाल देते हैं, है ना, कुछ पल्सेस डालते हैं, सामान डालते रहते हैं, तो क्या करते हैं, जार को ठोकते हैं। ठोकने से क्या होता है, इसका बेस सॉलिड होता चलता है, बेस सॉलिड होता चला जाता है, ऊपर में स्पेस बन जाता है, फिर बाजार ऊपर की तरफ निकलता है। वैसे ही मार्केट भी करती है, जो ये स्पेसेस है, स्पेसेस को ठोक ठोक के बाजार करेक्शंस ले लेके बाजार यहाँ पे इन करेक्शंस को फिल करने की कोशिश करेगा और यहाँ से बाजार फिर सही चाल से चलेगा। तो यहाँ पे 17,424 का लेवल कल इंटरेस्टिंग होगा देखने के लिए। bank nifty की अगर बात करें, bank nifty का भी 39,000 का लेवल एक काफी इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल है, बहुत ही जबरदस्त सपोर्ट है जो कल अगर मेंटेन होता है तो ठीक है, नहीं तो इसके नीचे ब्रेक करता है तो यहाँ पे फिर 38,500 के आसपास का एक लेवल है जो हमको वॉच आउट करना होगा और इंटरेस्टिंग लेवल्स यहाँ पे निकल के आएंगे। कल के bank nifty के जो सपोर्ट रहेंगे वो भी आपके सामने रख देता हूँ गाइस, इसको आप नोट कर लीजिएगा। bank nifty 39,000 के आसपास में बंद हुई है। यहाँ पे जो रेजिस्टेंस हमारा इमीडिएट रेजिस्टेंस हो जाता है, 40,000 के लेवल बहुत दूर के हो जाएंगे। इमीडिएट रेजिस्टेंस हमारा 39,204 का रहेगा। इसके ऊपर आएगा बाजार फिर तेजी की तरफ बनाएगा और यहाँ पे बहुत ही छोटा सा सपोर्ट है 39,006 का जो टूटता दिखाई देता है। नीचे में जो सपोर्ट हमें bank nifty में देखने को thirty eight thousand eight hundred nine and thirty eight hundred thirty eight thousand six hundred twelve. अगर ये भी टूटते हैं तो फिर फर्दर जाके हम फिर वही 38,500 के आसपास जाके तलाशने की कोशिश करेंगे। अगर वो मेंटेन होता है तो फिर वापस एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। कल के जो स्टॉक्स हमने देखे थे गाइस, कल जो हमने इंट्राडे के लिए कुछ स्टॉक्स फाइंड आउट करने की कोशिश की थी, उसमें लेवल कुछ आपको दिए थे मैंने। तो यहाँ पे इंडसइंड बैंक को अगर देख लेते हैं तो इंडसइंड बैंक ने एक हाई बनाया था नौ सौ नाइन एटी टू के आसपास पे, तो हमने कहा था 961 के ऊपर में इसका 990 के आसपास का, 980 का, 990 का एक टारगेट हो सकता है। उसको 990 के आसपास टारगेट को उसने क्रॉस नहीं किया और एक उसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो यहाँ पे 961, 961 will act as a resistance now. अगर 961 के ऊपर निकलेगा तो इंडसइंड बैंक में तेजी देखने को मिलेगी, नहीं तो आप इसमें शॉर्ट में रह सकते हैं, यहाँ पे पोजीशन से एग्जिट कर सकते हैं। बंधन बैंक का breakout 324 के ऊपर हमने डिस्कस किया था, 324 के आसपास की क्लोजिंग बंधन बैंक की दिखाई दे रही है। अगर इसको सस्टेन करता है तो अपवर्ड मूवमेंट इसमें बन सकती है guys. So guys, this was all about the post market analysis of Nifty and Bank Nifty. ध्यान से काम कीजिए, सेफ काम कीजिए। थर्सडे आज हो चुका है, कल लास्ट डे है फ्राइडे और उसके बाद में 2 दिन की छुट्टी। तो बाजार में प्रॉफिट बुकिंग करते रहिए, पैसा आ रहा है घर लेके जाइए, एक आदत डालिए, अच्छी आदत डालना बहुत जरूरी है। लोगों को लगता है एक ही दिन में लखपति करोड़पति हो जाए, जी नहीं, ट्रेडिंग एक स्किल है, ट्रेडिंग एक आर्ट है। ट्रेडिंग अगर आपको करनी है तो टाइम सबसे पहले होना चाहिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ट्रेडिंग को अवॉइड कीजिए। आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, पोजिशनल ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग आपके लिए नहीं बनी है। अगर समय है कीजिए, प्रोफेशनल ट्रेडर हैं कीजिए। अगर आप प्रोफेशनल ट्रेडर नहीं है, कोई जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, साइड इनकम के लिए आप स्टॉक मार्केट में अपॉर्चुनिटीज को फाइंड आउट करने की कोशिश करें तो trading is not at all for you. It is very very skillful game. फिर भी अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स की तरफ ही फोकस करना चाहिए। Nifty, bank Nifty, stocks trading, options, ये सब प्रोफेशनल ट्रेडर्स या डे ट्रेडर्स या फुल टाइम ट्रेडर्स के लिए बने हुए प्रोडक्ट्स हैं। इसी एडवाइस के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। बने रहिए चैनल के ऊपर में। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन हिट कीजिए ताकि we can meet daily through the videos. और गाइस, इस चैनल पे डेली रात को नौ बज के पंद्रह मिनट पे Post Market Analysis करते हैं। छह बजे के आसपास में कोई ना कोई एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके सामने जरूर आएगी, तो चैनल को दोस्तों से शेयर करना मत भूलिए ताकि आप सबको इन्फॉर्मेशन जरूर मिले। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।